Welcome to GK Funda 24x7. आज है 4 नवंबर 2022 और आज हम जानेंगे महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स, वस्तुनिष्ठ प्रश्न और उत्तर जो किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इसलिए हर रोज एक बार जरूर पढ़ें ताकि आप दुनिया के बड़े खबरों से अपडेट रहें। आज के प्रश्नोत्तरी PDF link डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। प्रश्न एक, दिवंगत अभिनेता पुनीत राजकुमार को किस पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ऑप्शन है ए पंपा पुरस्कार, बी पद्मा भूषण, सी राज्योत्सवा प्रशस्ति, डी कर्नाटक रत्न। सही उत्तर है ऑप्शन डी कर्नाटक रत्न। दिवंगत अभिनेता पुनीत राजकुमार के निधन के बाद उनको मरणोपरांत कर्नाटक का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार कर्नाटक रत्न प्रदान किया गया, जिसे दिवंगत अभिनेता के परिवार ने स्वीकार किया। प्रश्न दो, हाल ही में किस देश ने अंतर्महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल आईसीबीएम का परीक्षण किया है? A America, B Australia, C Nepal, D Uttar Korea. सही उत्तर है ऑप्शन डी उत्तर कोरिया। दक्षिण कोरिया के अनुसार उत्तर कोरिया ने हाल ही में एक अंतर्महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल आईसीबीएम का परीक्षण किया, जिसे विश्व के दूसरी छोर को भेदने के उद्देश्य से तैयार किया गया है। प्रश्न तीन, हाल ही में पंजाब किंग्स ने किसे फ्रेंचाइजी का सहायक कोच नियुक्त किया है? Option A Shane Watson, B Brad Haddin, C Brett Lee, D Brad Hodge. सही उत्तर है option B Brad Haddin. Australia के पूर्व विकेटकीपर बल्लेबाज ब्रैड हैडिन को पंजाब किंग्स ने फ्रेंचाइजी का सहायक कोच नियुक्त किया है। प्रश्न चार, भोपाल में आयोजित गरिमामय कार्यक्रम में किसे समग्र साहित्यिक और कलात्मक योगदान के लिए सम्मानित किया गया? A Alok Prasad Upadhyay, B Narmada Prasad Upadhyay, C Sangam Prasad Upadhyay, D Ashok Prasad Upadhyay. सही उत्तर है ऑप्शन बी नर्मदा प्रसाद उपाध्याय। भोपाल के माधवराव सप्रे संग्रहालय द्वारा भोपाल में आयोजित गरिमामय कार्यक्रम में समग्र साहित्यिक और कलात्मक योगदान के लिए हरदा निवासी सुप्रसिद्ध ललित निबंधकार तथा कलाविद नर्मदा प्रसाद उपाध्याय को राज्यपाल मंगूभाई पटेल तथा पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त ओपी रावत द्वारा सम्मानित किया गया। प्रश्न पाँच, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने ईटानगर के होलोंगी में स्थित ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नाम बदलकर क्या रखने के लिए मंजूरी दी? ऑप्शन है ए डोनी कोलो हवाई अड्डा ईटानगर, बी डोनी पोलो हवाई अड्डा ईटानगर, सी डोनी ओलो हवाई अड्डा ईटानगर, डी डोनी सोलो हवाई अड्डा ईटानगर।
सही उत्तर है ऑप्शन बी डोनी पोलो हवाई अड्डा ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी ईटानगर के होलोंगी में स्थित नए ग्रीनफील्ड हवाई अड्डे का नामकरण केंद्रीय मंत्रिमंडल ने डोनी पोलो हवाई अड्डा ईटानगर के रूप में करने को अपनी मंजूरी दे दी है। प्रश्न छह, अंतर्राष्ट्रीय बेड़ा समीक्षा आईएफआर में भाग लेने के लिए भारतीय नौसेना किस देश में पहुंची? Option A Indonesia, B Philippines, C Japan, D Netherland. सही उत्तर है ऑप्शन सी जापान। भारतीय नौसेना के जहाज शिवालिक और कामोर्टा अंतर्राष्ट्रीय बेड़ा समीक्षा आईएफआर में भाग लेने के लिए जापान के योकोसुका पहुंचे। आईएफआर का आयोजन योकोसुका की सागामी खाड़ी में 6 नवंबर 2022 को होगा। प्रश्न सात, Geneva press club de la nuclearisation de l'Asie Asia का परमाणुकरण नामक पुस्तक का विमोचन किया है, इसके लेखक कौन है? Option A Charles Sorel, B Jean Jacques Rousseau, C George Sand, D Rene Naba. सही उत्तर है ऑप्शन डी रेने नाबा। फ्रांसीसी लेखक रेने नाबा ने de la nuclearisation de l'Asie Asia का परमाणुकरण शीर्षक नामक पुस्तक फ्रेंच और अंग्रेजी दोनों में एक नई द्विभाषी लिखी है। इस पुस्तक में परमाणु आपातकाल और चीन और पाकिस्तान की सांठगांठ से उत्पन्न खतरे पर चर्चा की गई है। जेनेवा प्रेस क्लब में गोलियास द्वारा प्रकाशित पुस्तक का विमोचन किया गया, जिसमें 35 व्यक्तियों ने भाग लिया और उनमें से 23 ने वर्चुअल मोड में भाग लिया। प्रश्न आठ, किस राज्य में मुख्यमंत्री द्वारा नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया गया था? Option A Dispur, B Gandhinagar, C Meghalaya, D Mizoram. सही उत्तर है ऑप्शन सी मेघालय। मुख्यमंत्री कॉनराड के संगमा द्वारा मेघालय के पश्चिम गारो हिल्स जिले के तुरा में नागरिक जुड़ाव और संचार कार्यक्रम शुरू किया गया था। इस वीडियो में बताए गए सभी जानकारी का एक PDF बनाए गए हैं, उस PDF का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे ही GK एंड करंट अफेयर्स, महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान, प्रश्नोत्तरी जानने के लिए gkfunda24×7 YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नए महत्वपूर्ण सामान्य ज्ञान प्रश्नोत्तरी के साथ, तब तक आपसे विदा लेने के लिए इजाजत दीजिए। धन्यवाद।